So finally guys Realmear 3.0 का new phone manager application का update यहाँ पे आ चुका है यहाँ पे कौन-कौन से devices के अंदर यह work करेगा और guys कैसे आप इसको install कर सकते हो अपनी device के अंदर तो कैसे अगर आपके device के अंदर Realmear 2.0 का update रण कर रहा है तो कैसे आपके device के अंदर यहाँ पे work करने वाला यह phone manager application का update तो कैसे यहाँ पे version हमें देखने हो मिलता है 8.6.11 यहाँ पे guys जैसी हम इस वाले version को जैसी हम open करते है phone manager application को sorry यहाँ पे जैसी मैंने open किया तो यहाँ पे agrinol का उपर आपके पास install करने के बाद permissions मांगेगा आपको simply वाँ पे allow कर देना है allow करने के बाद guys यहाँ पे आपको देखने हो मिलता है ऐसा कुछ interface तो यहाँ पे guys optimize करके आप अपने device को scan करके जो इसको optimization कर सकते हो performance को साथ में guys यहाँ पे clean up storage देखने हो मिलती है privacy permissions वो सब कुछ सेम है लेकिन guys यहाँ पे जैसी हम चलते है setting के अंदर setting के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आपको junk clean up का engine है उसके अंदर आपको दो options show करता है 360 and tcent का and guys यहाँ पे virus scan का जो engine है उसके अंदर आपका tcent and avl का जो function work कर रहा है यहाँ पे means के दो option दी गई है लेकिन guys junk clean up engine के अंदर guys काफी सारी devices के अंदर avl का भी option देखने को मिलता है means के तीन engine देखने को मिलते हैं तो guys यह सब आपको देखने मिलता है इस वाले update के अंदर तो guys next आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर जैसी आप यहाँ पर चकड़ गरोंगे यह पर clean up storage यहाँ पर clean up space के अबर जैसी आँगे तो यहाँ पर आप अपने जो भी जितनी भी space है तो इसको आप clean गरके space को खाली का सकते हो यहां पे कुछ आप वाइरस एंटी वाइरस को भी वाइरस स्कैन करके जो एंटी वाइरस क्लीनर भी यहां पे कर सकते हो तो यह सारी अप्लिकेशन काफी सारे यूजर मेंस के कोमेंट्स भी करते हैं काफी सारी वीडियो के नीचे कोमेंट्स आते हैं के भा दिवाइस के अंदर अबाउट फोन के अंदर तो जैसे हम अबाउट फोन के अंदर चलते हैं तो यहाँ पर हमें देखने में देखने मैं रियल मी XT ड्वाइस जिसके अंदर हमारे पास है Android 11 यहाँ पर चेक आउट कर सकते हो यहाँ यहाँ आपके पास पहले से नहीं था फोन मैंजर के अंदर एंटिवाइरस एंड डीप के अप्डेट कर दिया गया इस वाले अपडेट के अंदर 8.6.11 तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना है वहाँ पी जाकर आपको download link मिलेगा download करके इसको install कर लो अपने device के अंदर और new phone manager application को update कर लो और यहाँ पे अगर आप हमारे channel को subscribe नहीं किया तो ऐसी videos देखने के लिए subscribe करके बैल आइकन को all पेपरवाइस करके रख लिए and guys हमारे telegram group को भी जाइन कर लिए वहाँ पे आपको सबसे पहले किसी भी update के information देखने को मिलती है तो मिलते हैं ऐसी किसी next video में thanks for watching guys